हेलो दोस्तों, विजय एकेडमी में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन पर। अभी तक हम आठ प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर चुके हैं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आप उन वीडियो को भी देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। चलिए आज देखिए, हम अभी तक हम दो टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं। टॉपिक नंबर वन में हमने बाल विकास के एमसीक्यू सॉल्व करे थे। टॉपिक नंबर टू में हमने सीखने जो अधिगम है उससे संबंधित एमसीक्यू सॉल्व करे थे। और इस वीडियो जो हमारा टॉपिक नंबर वन था इसमें हमने 110 से ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व करे थे। टॉपिक नंबर टू में जो सीखने एवं अधिगम एवं उसके सिद्धांत से संबंधित था इसमें भी हमने 125 एमसीक्यू सॉल्व करे। आज जो हमारा टॉपिक नंबर थर्ड है इसके हम प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ, तो इसमें भी हम 80 से ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। तो ये देखिए क्या टॉपिक क्या है, शिक्षण एवं शिक्षण विधाएं, शिक्षण का अर्थ उद्देश्य, संप्रेषण, शिक्षण के सिद्धांत, शिक्षण के सूत्र, शिक्षण की प्रविधियाँ, शिक्षण की नवीन विधाएं, उपागम, सूक्ष्म शिक्षण एवं शिक्षण के आधारभूत कौशल। इस टॉपिक से रिलेटेड आज हम एमसीक्यू आप सॉल्व करेंगे। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का पिता किसे माना जाता है? इस क्वेश्चन को आप आईएमपी मार्क कर लेना। वुड को, पावलोव को, टर्मन को, स्किनर को। क्या बोल रहा है आपसे कि प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का पिता किसे माना जाता है? तो देखिए किसे माना जाता है, वुड को। कमेंट करके भी आप बताएं कि आपके कितने मार्क्स होंगे इस तीस नंबर के जो प्रैक्टिस सेट है इसमें से आपके कितने मार्क्स हैं, ये भी आप हमको कमेंट करके जरूर बताएं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। व्यक्तित्व मूल्यांकन की साधारण विधि के तहत आता है प्रश्नावली, प्रक्षेपणात्मक, केस स्टडी, इनमें से कोई नहीं। व्यक्तित्व मूल्यांकन की साधारण विधि के तहत आता है तो क्या आता है साधारण विधि के तहत? प्रश्नावली। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। सभी सही उत्तर देने वाले छात्रों के साथ क्या व्यवहार करना चाहिए? देखिए क्या बोले, सभी सही उत्तर देने वाले छात्रों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए? उसे इनाम देना चाहिए, उसे प्रोत्साहित करते हुए आगे बढ़ने को प्रेरित करना चाहिए, उसे अनुशासनहीन बनने की छूट देनी चाहिए, उसको बच्चों को मार्गदर्शन में लगाना चाहिए। ये बोल रहे हैं कि सभी सही उत्तर देने वाले छात्रों के साथ किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, तो उसे क्या करना चाहिए, उसे प्रोत्साहित करते हुए आगे बढ़ने को प्रेरित करना चाहिए। तो उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर बी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। देखिए मैं टॉपिक वाइज एमसीक्यू क्यों लेकर आ रहा हूँ। देखिए पहले में हमने बाल विकास से जो भी आपका सिलेबस था उसके अकॉर्डिंग सॉल्व करें, दूसरे टॉपिक में हमने अधिगम से संबंधित एमसीक्यू सॉल्व करे, आज हम जो शिक्षण और शिक्षण विद्या इससे संबंधित टॉपिक पे एमसीक्यू सॉल्व करें, तो ताकि आप उन टॉपिक्स को पढ़ लें और साथ ही साथ एमसीक्यू लगाइए। या आपने पहले पढ़ रखे हैं तो भी आप उनके एमसीक्यू लगाएंगे तो ताकि आपको समझ में आए कि आपकी टॉपिक पर कितनी ग्रिप है। और अगर आपने टॉपिक नहीं पढ़े हैं और अगर आप अब इस एमसीक्यू को सॉल्व कर रहे हैं तो देखिए आपको पता चल जाएगा कि यार उस टॉपिक पर आपकी कितनी ग्रिप है। तो आप एमसीक्यू सॉल्व करने के बाद भी अगर टॉपिक को पढ़ेंगे तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी उस टॉपिक पर कि आपको किस तरह के इस टॉपिक पे प्रश्न बन रहे हैं, तो आप अपने जो उस डायमेंशन के हिसाब से खुद की पढ़ाई करेंगे। इसलिए मैं आपको टॉपिक वाइज एमसीक्यू ला रहा हूँ। फिर भी आपके कोई सजेशन हो तो ज़रूर हमें दें। और देखिए अगर आपको इस टॉपिक को पढ़ने के लिए अगर आप कोई बुक देख रहे हैं तो आप चक्षु पब्लिकेशन की इस बुक को बाय कर सकते हैं। यूपीटीईटी उत्तर प्रदेश पात्रता परीक्षा 2021 की इक्कीस स्टडी गाइड है, जो कि देखिए पेपर वन कक्षा पहली से पाँचवीं तक के लिए है।
ये जो स्टडी गाइड है ये सभी सब्जेक्ट को कवर करती हुई है। देखिए इसके अंदर बाल विकास, हिंदी, इंग्लिश, गणित, पर्यावरणीय अध्ययन, इन सभी को कवर किया गया है। साथ ही साथ इसमें तीन हज़ार से ज़्यादा एमसीक्यू हैं। साथ ही साथ प्रीवियस पेपर दो हज़ार बीस और अठारह का दिया हुआ है। आप इस बुक को चाहें तो ऑफलाइन मार्केट से बाय कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी आप इस बुक को बाय कर सकते हैं। तो देखिए इस बुक के अंदर ये देखिए ये जो पूरी पूरी बुक है पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग बनी हुई बुक है, सभी सब्जेक्ट को कवर करती हुई है। तो देखिए अब जैसे बाल विकास है तो देखिए बाल विकास का जो हमने फर्स्ट में एमसीक्यू सॉल्व कर रहे थे इस टॉपिक पर सॉल्व कर रहे थे, इस पर हमने कितने एक सौ दस से ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व कर चुके हैं इस टॉपिक पे। तो अगर आपने क्लास नंबर एक से चार तक के वो प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे आप तो इस टॉपिक पर आपका तैयार हो जाएगा। क्लास नंबर फाइव से लेकर एट तक पे हमने इस टॉपिक पे एमसीक्यू सॉल्व करे हैं, ठीक है। इसमें भी हमने एक सौ पच्चीस एम सी क्यू सॉल्व करें। आज जो हम सॉल्व कर रहे हैं, स्टार्ट करा टॉपिक, इस टॉपिक को सॉल्व करा है और इस टॉपिक पर हम सॉल्व कितने करेंगे, अस्सी से ज़्यादा एमसीक्यू इस टॉपिक पर सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आप इन टॉपिक को पढ़ने के लिए भी बुक को बाय कर सकते हैं। देखिए साथ ही साथ इस बुक में हिंदी को भी कवर किया गया है, हिंदी को कवर करती हुई ये बुक है। साथ ही साथ इसके अंदर इंग्लिश को भी कवर किया गया है, गणित को कवर किया गया, पर्यावरणीय अध्ययन और जो जीएस है उसको भी इस बुक में कवर किया गया है, विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र और पर्यावरण। तो इस तरह ये बुक कंप्लीट बुक है। साथ ही साथ पिछले प्रश्नों के हल प्रश्न पत्र का इसमें विश्लेषण चार्ट भी दिया गया है कि किस टॉपिक, किस किस सब्जेक्ट में किस किस टॉपिक से क्या क्या पूछा गया था, कितने मार्क्स के मतलब पूछा गया था, ये पूरा पूरा यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है कि किस टॉपिक से कितने मार्क्स के क्वेश्चन किस किस आइटम में आए हुए हैं। तो इस तरह ये पूरी पूरी एक कंप्लीट बुक है जिसे आप ऑनलाइन मार्केट या ऑफलाइन मार्केट से बाय कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर। साथ ही साथ कुछ और अन्य बुक भी है, वो भी आप ये चक्षु पब्लिकेशन की बाय कर सकते हैं। इंग्लिश पे, बाल विकास शिक्षण विधियाँ पे, गणित, हिंदी, पर्यावरणीय अध्ययन, संस्कृत, और ये पूरी पूरी एक प्राथमिक स्तर की बुक है। तो इस तरह सात बुक हैं, ये भी आप देख सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। परियोजना के लिए विषय का चयन करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? परियोजना, परियोजना बच्चों के निजी वास्तविक जगह से संबंधित होना चाहिए। परियोजना ऐसी हो जिसे बच्चे वास्तव में अनुभव कर सके। परियोजना से प्रत्यक्षतः खोज के अवसर मिलने चाहिए। उपरोक्त सभी। ये बोल रहे हैं कि परियोजना के लिए विषय का चयन करते समय किन किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर आपने कोई बच्चों को कोई प्रोजेक्ट दे रहे हैं, परियोजना मतलब प्रोजेक्ट दे रहे हैं, तो आपको उस प्रोजेक्ट को देते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो इसका आप समझ चुके होंगे उत्तर क्या है, उपरोक्त सभी। कि भाई जो भी मतलब कैसा हो, वास्तविक जगह से संबंधित हो, बच्चे उस, उस चीज़ को क्या एक्चुअल में अनुभव कर सकते हैं और वो उनको एक कहीं ना कहीं खोज का अवसर मिले इसमें डायरेक्ट। तो उत्तर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर, और आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके तीस में से कितने मार्क्स हैं। बालक के व्यवहार का कौन सा पक्ष उनकी रुचियों तथा मनोवृत्तियों से संबंधित होता है? संज्ञानात्मक, भावात्मक, ज्ञानात्मक, क्रियात्मक। ये बोल रहे हैं कि बालक के व्यवहार का कौन सा पक्ष उसकी रुचि और मनोवृत्तियों से संबंधित होता है, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए कौन सा होता है, जो भावात्मक, भावात्मक पक्ष होता है, ये उनकी रुचि और मनोवृत्ति दोनों से संबंधित होता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर।
मौखिक प्रश्नों को के दो सही विकल्प होने पर छात्रों की कैसी प्रतिक्रिया होगी? छात्रों में शिक्षक की अज्ञानता प्रदर्शित होती है। छात्र शिक्षक को हंसी का पात्र समझेंगे। छात्रों में उत्तर के प्रति असमंजस की स्थिति होगी। छात्र अपने लक्ष्य से भटक सकते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? मौखिक प्रश्नों के दो सही विकल्प देने पर, देखिए क्या बोल रहे हैं, मौखिक प्रश्न के दो सही विकल्प होने पर छात्रों की कैसी प्रतिक्रिया होगी। ठीक है, आपने सॉल्व कर लिया होगा तो देखिए छात्रों को उत्तर देने के प्रति क्या होगा, वो असमंजस हो जाएंगे जब दो सही विकल्प हो जाते हैं। तो बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। प्रश्न पूछने के द्वारा कक्षा में अनुशासन स्थापित किया जाता है, ऐसा क्यों? कक्षा में असावधान बच्चे सावधान हो जाते हैं। एक मिनट, ठीक है, शिक्षक द्वारा प्रश्न करने से छात्र उत्तर की खोज में व्यस्त हो जाते हैं तथा फिर अन्य कार्यों द्वारा बाधा दूर हो जाती है। शिक्षक प्रश्न पूछकर छात्रों को चौकन्ना कर देते हैं या कोई नहीं। क्या बोल रहा है कि प्रश्न पूछने के द्वारा कक्षा में अनुशासन स्थापित किया जाता है, ऐसा क्यों किया जाता है? ठीक है, तो अब देखिए क्या होता है कि शिक्षक द्वारा प्रश्न करने से छात्र उत्तर की खोज में व्यस्त हो जाते हैं तथा फिर अन्य कार्यों द्वारा बाधा क्या होती है, दूर हो जाती है। इजी क्वेश्चन है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है कि समस्या विधि के चरणों में कौन सम्मिलित है? प्रस्तुतिकरण, वांछित सामग्री का चयन या संकलन, निष्कर्ष या उपरोक्त सभी। चलिए एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर इसको सॉल्व करेंगे। समस्या विधि के चरणों जो स्टेजेस में कौन सम्मिलित है? प्रस्तुतिकरण, वांछित सामग्री का चयन और संकलन, निष्कर्ष, ये सभी, तो उत्तर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। प्रश्न की भाषा कैसी होनी चाहिए? प्रश्न की भाषा बच्चों के ज्ञान के स्तर की ओर स्पष्ट होनी चाहिए, उनके मन को झकझोरने वाली होना चाहिए, बच्चों को सोचने पर विवश करने वाली होना चाहिए, नवीन विचार एवं शब्दों वाली होना चाहिए। ये बोल रहे हैं कि प्रश्न की जो भाषा है वो किस प्रकार की होनी चाहिए। तो देखिए प्रश्न की भाषा बच्चों के ज्ञान के स्तर की ओर स्पष्ट होनी चाहिए। ठीक है, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। पिछली सीटों पर बैठे बच्चों को कैसे सचेत रखा जाए? उनको सावधानी वाले संबोधनों संबोधनों से अनुशासित करके, उनको प्रश्नोत्तर प्रक्रिया में शामिल करके कक्षा को क्रियाशील बनाना चाहिए। पीछे बैठे बच्चों के पास स्वयं जाकर बच्चों को अपने पास बुलाकर, ये बोल रहे हैं जो बच्चे पीछे बैठे होते हैं, मतलब जो बोलते हैं ना बैक बेंचर्स, तो पिछली सीटों पर बैठे बच्चों को कैसे सचेष्ट रखा जाए, ये पूछ रहा है आपसे। तो देखिए कैसे रखा जाए, उनको प्रश्नोत्तर प्रक्रिया में शामिल करके कक्षा को क्या किया जाए, क्रियाशील बनाया जाए। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। इस क्वेश्चन को आप आईएमपी मार्क करना। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा कौन सुमेलित नहीं है। ठीक है, अनफेजिया है, डिक्लेसिया है, डिसग्राफिया है, डिसकैलकुलेसिया है, तो कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए कौन सुमेलित नहीं है, डिसग्राफिया। डिसग्राफिया में क्या ग्राफ संबंध निर्माण संबंधी अक्षमता, तो ये क्या है, ये सुमेलित नहीं है, तो उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा सी।
ठीक है, बात कर लेते हैं इसके थोड़ा डिस्क्रिप्शन भी लिखा है मैंने यहाँ पर। चलिए क्या है डिस्क्रिप्शन देखिए, डिसग्राफिया लिखने या लेखन संबंधित अक्षमता है, जबकि वहाँ पे देखिए ऑप्शन में क्या दिया था आपको, डिसग्राफिया ग्राफ निर्माण संबंधी अक्षमता, इसलिए वो नहीं है। डिसग्राफिया क्या लिखने या लेखन संबंधी अक्षमता है। बच्चों द्वारा सीखने, सुनने, पढ़ने, बोलने, लिखने, तर्क शक्ति या गणितीय कौशल के प्रयोग करने में अक्षमता क्या हो जाती है, अधिगम अक्षमता कहलाती है। तो और जो भी थे बाकी देखिए वो मेच, ये मेच का है, ये सब सही है, तो आपको इनको भी याद रखना है, ठीक है। अनफेजिया है, डिक्लेसिया है, डिस्कैलकुलिया है। डिस्कैलकुलिया गणित की गणितीय क्षमता से संबंधित है। डिक्लेसिया क्या है, पठन संबंधित, जो पढ़ने में संबंधित दिक्कत आती है वो। अनफेजिया जो है मौखिक रूप से सीखने की अक्षमता होती है। तो ये आपको याद रखना है, कई बार डायरेक्ट इन पे ही क्वेश्चन पूछा जा सकता है। डिक्लेसिया मोस्ट टाइम भी है, आपको बिल्कुल याद रखना, सबसे ज़्यादा इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है डिक्लेसिया पे। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे, गेस्टाल्ट मनोविज्ञान पर आधारित शिक्षण सूत्र कौन सा है? ज्ञात से अज्ञात की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, पूर्ण से अंश की ओर, सरल से जटिल की ओर। गेस्टाल्ट मनोविज्ञान पर आधारित शिक्षण सूत्र कौन सा है ये पूछ रहे हैं आपसे। तो गेस्टाल्ट का कौन सा है? पूर्ण से अंश की ओर, तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पर। आपको ये क्वेश्चन कैसे लगे ये भी आप कमेंट करके जरूर बताएं। किसी भी बच्चे का नाम लेकर प्रश्न पूछने से बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ता है? बच्चा एकाएक प्रश्न पूछने से हतप्रभ हो जाता है, वह अपने शिक्षक को शिक्षक के गुस्से का निशाना बना लेता है, बच्चा अनुशासित अनुत्साहित हो, हो जाता है। प्रश्न सभी को समान रूप से वितरित न होने से दूसरे बच्चे समुचित ध्यान नहीं देते। ये बोला है किसी भी बच्चे का नाम लेकर प्रश्न पूछने से बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ता है। आपने किसी बच्चे का नाम लेकर उससे प्रश्न पूछा तो फिर जो बच्चे होते हैं उन पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये पूछ रहा है आपसे। देखिए प्रश्न सभी को समान रूप से वितरित न होने से दूसरे बच्चे समुचित ध्यान नहीं देते, मतलब सबको ऐसा लगता है ना कि भाई उस उस बच्चे से पूछा या उस उससे पूछा है, तो फिर इसलिए बच्चे क्या होते हैं उतना फोकस नहीं करते क्वेश्चन पे, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। प्रश्न का तत्काल उत्तर पाने का शिक्षक का प्रयास किस श्रेणी में आता है? अप्रभावी प्रश्न कला का उदाहरण है, तथ्यात्मक उत्तर की जानकारी पाना है, चिंतन प्रक्रिया का विपरीत प्रभाव प्रभाव भावघोतक है, शिक्षक को पढ़ाने में अरुचि का भाव है, ए और बी दोनों। चलिए इसमें एक ऑप्शन ज़्यादा आ गया है, ठीक है, इसे आप ए बी सी और इसको डी कर सकते हैं और इसे आप क्या कर सकते हैं, ई कर सकते हैं। चलिए क्या बोल रहा है आपसे, प्रश्न का तत्काल उत्तर पाने का शिक्षक का प्रयास किस श्रेणी में आता है? ठीक है, किस श्रेणी में आता है? ठीक है, तो देखिए किस श्रेणी में आता है, तो अप्रभावी प्रश्न कला का उदाहरण है, तथ्यात्मक उत्तर की जानकारी पाना, तो क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन लास्ट वाला ई, जिसको ए और बी दोनों, तो उत्तर क्या हो जाएगा इसका लास्ट वाला, ठीक है, जिसको हमने ई नाम दिया है, ठीक है। ये आगे आपको समझ में बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर, शुभ शिक्षण का शुभारंभ किसने किया? एमपी मार्क करना है इसे डॉक्टर बूस ने, doctor A W D Allen ने, एचिसन ने, क्लेनवेस ने। क्या बोल रहा है? शुभ शिक्षण का शुभारंभ किसने किया था? इंपॉर्टेंट का मार्क कर लेना इसे doctor A W D Allen ने किया था। सूक्ष्म शिक्षण जो था माइक्रो स्टडी जिसे कहा जाता है का शुभारंभ करने वाले विद्वान doctor A W D Allen थे। शिक्षा के क्षेत्र में शुभ शिक्षण एक नया आविष्कार है। शुभ शिक्षण एक सुनियोजित शिक्षण है जिसके क्या प्रमुख उद्देश्य क्या क्या है कि कक्षा के आकार को पाँच से दस लोगों में सीमित रखना, समय सीमा को छत्तीस मिनट तक कम करना, पाठ के आकार को कम करना, शिक्षण कौशल को कम करना तथा शिक्षार्थियों में नए कौशल का विकास करना, ये इसके क्या है उद्देश्य है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा जो सूक्ष्म शिक्षण है, जो माइक्रो स्टडी है, उसका शुभारंभ किसने किया था? तो doctor A W D Allen ने किया था। साथ ही साथ शिक्षण उसके क्या उद्देश्य होते हैं, तो ये उसके उद्देश्य भी मैंने आपको बता दिया ताकि आपको ये जो कंसेप्ट अगर आपने कहीं नहीं पढ़ा हो तो आपको ये समझ में आ जाए। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पे, निम्नलिखित में से कौन शिक्षण पद्धति विज्ञान शिक्षण के लिए अधिक उपयोगी नहीं है? यहाँ पे ध्यान रखना कौन सी नहीं है। समस्या समाधान पद्धति, आगम निगमन पद्धति, प्रयोगशाला पद्धति, सुकराती पद्धति। निम्नलिखित कौन सी शिक्षण पद्धति विज्ञान शिक्षण के लिए अधिक उपयोगी क्या है? नहीं है। तो कौन सी नहीं है? तो देखिए जो सुकराती पद्धति है ये अधिक उपयोगी नहीं है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पर, बच्चों के सामाजिक विकास में किसका विशेष महत्व होता है? बाल साहित्य का, खेल का, वातावरण का, राष्ट्रीयता का। बच्चों के सामाजिक विकास में किस चीज़ का सबसे ज़्यादा महत्व होता है? तो आपको पता है कि बच्चों के सामाजिक विकास में खेल का सबसे ज़्यादा महत्व होता है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह पर। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या बोलता है? जो देखिए रिकैपिटुलेटरी या पुनरावलोकन के प्रश्न पूछने का उद्देश्य क्या होता है? पूरे पाठ को दोहराना या यह आश्वास करना कि जो बच्चे, जो ज्ञान बच्चों को दिया गया है उसे उन्होंने हृदयगम कर लिया है, विषय पर पुनर्विचार करना, संशोधित करने की पृष्ठभूमि तैयार करना। ठीक है, पुनरावलोकन प्रश्न पूछने का उद्देश्य जो होता है वह क्या है, ये आपसे पूछ रहा है। तो ये आश्वस्त करना कि ये जो ज्ञान बच्चों को दिया गया है वो उनको हृदयगम हुआ है या नहीं, मतलब उनके दिमाग में बैठा है या नहीं बैठा है, ये इसका पर्पस पुनरावलोकन का मतलब होता है। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर। प्रश्नों की संरचना कैसी होनी चाहिए? प्रश्न संक्षिप्त, सुनिश्चित, स्पष्ट होना चाहिए। प्रश्न वर्णनात्मक उत्तर देने वाले होने चाहिए। बच्चों को तथ्यों की जानकारी देने वाले होना चाहिए। छात्रों को उत्साहित करने वा, वाले होने चाहिए। अगेन इजी क्वेश्चन है। प्रश्नों की संरचना कैसी होना चाहिए, मतलब जो अगर आप क्वेश्चन है तो उसका स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए। तो देखिए प्रश्न कैसा हो, संक्षिप्त हो, सुनिश्चित हो और स्पष्ट होना चाहिए।
बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बीस। अगेन आईएमपी क्वेश्चन है, पहले के भी प्रैक्टिस सेट में मैंने ये क्वेश्चन आपसे पूछा था, आज फिर पूछ रहा हूँ क्योंकि इसके पूछे जाने की बहुत ज़्यादा प्रायिकता है। शिक्षा की किंडरगार्टन पद्धति का प्रतिपादन किया मॉन्टेसरी ने, स्पेंसर ने, फ्रॉबेल ने, इनमें से कोई नहीं। तो शिक्षा की किंडरगार्टन पद्धति का प्रतिपादन किसने किया था? फ्रॉबेल ने किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना आप इसे। व्यक्तिगत भेद पाए जाते हैं बुद्धि स्तर पर अभिवृत्ति, अभिवृत्त में, गति, गतिवाही योग्यता में, ये सभी में। देखिए व्यक्तिगत भेद जो पाए जाते हैं वो किसमें पाए जाते हैं? तो ये देखिए उपरोक्त सभी इसके हो जाएंगे, बुद्धि स्तर में, अभिवृत्त में, गतिवाही योग्यता में, तो ये सभी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार इस पर भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा कब आई थी, तो 2005 में, आपको ये याद रखना है। कितने अध्यायों में विभक्त है? पाँच में, आठ में, दस में, बारह में। ठीक है, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 कितने अध्यायों में विभक्त है? तो ये कितने अध्यायों में विभक्त है? पाँच में। कौन कौन से पांच अध्याय है, चलो वो देखते हैं। ठीक है, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 पांच अध्यायों में विभक्त है। ठीक है, प्रथम अध्याय परिप्रेक्ष्य के बारे में बात करता है, तो वहीं दूसरा अध्याय जो है सीखना और ज्ञान के बारे में बात करता है। तृतीय अध्याय पाठ्य चर्चा के क्षेत्र, स्कूल की अवस्था एवं आकलन के बारे में बात करता है। चतुर्थ अध्याय विद्यालय एवं कक्षा के वातावरण के बारे में बात करता है और जो पांचवा अध्याय व्यवस्थागत सुधार के बारे में बात करता है। तो इस तरह ये पांचवा अध्याय इनकी बात करते हैं। आपको जो भी रिलेवेंट लगे आप उनके शॉर्ट नोट्स जरूर बता बनाते चलना। अच्छे शिक्षकों के प्रमुख गुण क्या है? गतिविधियों के निर्माण की क्षमता, बच्चे की मानसिक क्षमता पहचानने में सक्षम, विषय वस्तु का पर्याप्त ज्ञान, उपरोक्त सभी। ये बोले कि एक जो अच्छे टीचर है उसके क्या क्या गुण होते हैं। ठीक है, तो एक अच्छे टीचर के ये सभी गुण होते हैं, तो उत्तर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस पर। स्कूल का कार्यक्रम निर्धारित करना चाहिए। बच्चों की क्षमता और योग्यता के अनुसार, विद्यालय प्रशासन के अनुसार, पाठ्यक्रम के अनुसार, शिक्षकों की रुचि के अनुसार स्कूल का जो पाठ्यक्रम है वो निर्धारित करना चाहिए। तो कैसे करना चाहिए ये बोल रहा है आपसे क्वेश्चन। तो ये बच्चों की क्षमता और उनकी योग्यता के अनुसार स्कूल का कार्यक्रम निर्धारित होना चाहिए। उत्तर क्या हो जाएगा? ए। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पर। सभी गलत उत्तर देने वाले छात्र के साथ क्या प्रतिक्रिया होनी चाहिए? उन्हें उसे डांटना चाहिए, उसे हंसी का पात्र बनाकर कायल करना चाहिए, गलत उत्तरों को त्याग कर बच्चों को बेहतर प्रदर्शन के लिए मार्गदर्शन करना चाहिए, उससे सही उत्तरों की नकल उतरानी चाहिए। अगेन इजी क्वेश्चन है, कॉमन सेंस बेस्ड क्वेश्चन है कि सभी गलत उत्तर देने वाले छात्र के साथ क्या प्रतिक्रिया होनी चाहिए। आप सभी को पता है कि गलत अगर उत्तर दिया तो उसको छोड़कर बच्चे को बेहतर प्रदर्शन के लिए क्या करना चाहिए, हमें उसे गाइड करना चाहिए। तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा सी। इजी क्वेश्चन भी था थोड़ा, कॉमन सेंस के ऊपर भी आप इनके जवाब दे सकते हैं। कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं और कुछ डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि किंडरगार्टन पद्धति का जन्मदाता कौन है, तो इस तरह के क्वेश्चन डायरेक्ट फैक्ट आपको याद होना चाहिए। या मैंने आपको पहले जैसे सबके अधिगम के सिद्धांत पढ़ाते, चाहे वो पावलोव हो चाहे थॉर्नडाइक हो, तो वो सब चीज़ें आपको अच्छे से याद होना चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो आप कॉमन सेंस के बेसिस पर भी दे सकते हैं, जैसे एक अच्छे टीचर के गुण क्या है, ये कॉमन सेंस पे आप सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन की क्या विशेषता होती है, प्रश्न की क्या होगी, तो ये सब आप कॉमन सेंस के बेस पे भी अगर एक बार भी इन टॉपिक को रीड कर लेंगे तो आपके इन टॉपिक पर अच्छे से अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी। सही पर अधूरे उत्तर देने वाले छात्रों के प्रति शिक्षक को प्रतिक्रिया क्या होगी? उसे ऐसे उत्तर देने को अनुत्साहित करना पड़ेगा, उसे सही जानकारी पाने के लिए सावधानी करना, उसके उत्तर को सहयोगी प्रश्न के माध्यम से सही करके सही उत्तर को दोहराना या कोई नहीं। देखिए क्या बोल रहा है कि सही पर अधूरे उत्तर देने वाले, सही पर कैसे दे रहे अधूरे उत्तर देने वाले छात्रों के प्रति शिक्षक को क्या कैसी प्रतिक्रिया होगी, ये बोल रहा है आपसे कि मतलब एक बच्चा उत्तर तो दे रहा है, सही दे रहा है, लेकिन वो क्या दे रहा है, आधा अधूरा उत्तर दे रहा है। तो देखिए उसके उत्तर को सहयोगी प्रश्न के माध्यम से सही करके सही उत्तर को दोहराना चाहिए। ठीक है कि मतलब थोड़ा बहुत हम उससे और भी क्वेश्चन उस पर करें और इस तरह उसका उत्तर हमको क्या करना चाहिए, सही उत्तर को दोहराना चाहिए। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पर। शिक्षा में भय और दंड का प्रभाव बालक पर किस प्रकार पड़ता है? भय के कारण होने वाली उत्तेजना तो उनकी समझ बिल्कुल काम नहीं करती। ऐसे में बच्चों का मन पढ़ाई लिखाई की तरफ बिल्कुल उचट उचट जाता है। बच्चों को पाठ्यक्रम बोझिल लगने लगता है। उपरोक्त सभी ये बोल रहे कि अगर वो क्लास में भय और दंड का प्रभाव क्या पड़ता है, मतलब आप सभी जानते हैं उपरोक्त सभी क्या होता है, बच्चों को पाठ्यक्रम एक तो बहुत ज़्यादा बोझिल लगना पड़ता है, पढ़ाई लिखाई उनको बिल्कुल उनका मन उचट जाता है और वो डर के मारे कुछ चीज़ समझ नहीं पाते, तो उत्तर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पर। अंतर्दर्शन विधि और बहिर्दर्शन विधि किस विधि के अंतर्गत स्वीकृत की गई है? निरीक्षण विधि, प्रयोगात्मक विधि, संज्ञानात्मक विधि, विकासात्मक विधि। अंतर अंतर्दर्शन विधि और बहिर्दर्शन विधि किस किस विधि के अंतर्गत स्वीकृत की गई है? तो देखिए ये निरीक्षण विधि के अंतर्गत आती है। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ये भी। अब देखिए आपको इस क्वेश्चन के लिए आपको सिलेबस पढ़ा होना चाहिए, आपको ये समझ में आना चाहिए सारी विधियाँ, तो आप इसका आंसर दे पाएंगे। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस पर। सीखने की प्रोजेक्ट विधि किस अवस्था के लिए उपयोगी है? बाल्यावस्था, पूर्व पूर्व बाल्यावस्था, किशोरावस्था, उपयुक्त सभी। देखिए सीखने की प्रोजेक्ट विधि किस अवस्था के लिए उपयोगी है? सीखने की कौन सी विधि पूछ रहा है आपसे? प्रोजेक्ट विधि। तो अगर सीखने की प्रोजेक्ट विधि तो बाल अवस्था हो या पूर्व बाल्यावस्था हो, किशोरावस्था हो, ये सभी के लिए। तो उत्तर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीस और ये हमारे प्रैक्टिस सेट का आखिरी क्वेश्चन है। इसके बाद हमारा प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो जाएगा। प्रैक्टिस सेट नंबर कौन सा है? ये नाइन है, तो ये कंप्लीट हो जाएगा।
सीखने की खेल विधि उपयोगी है बाल अवस्था के लिए, पूर्व बाल अवस्था के लिए, युवावस्था के लिए, परिपक्व अवस्था के लिए। देखिए सीखने की खेल विधि उपयोगी है, ठीक है। तो सीखने की जो खेल विधि है किसके लिए उपयोगी है? पूर्व बाल अवस्था के लिए उपयोगी है। तो आपको ये प्रैक्टिस सेट कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएँ। साथ ही साथ आपके कोई सजेशन हो तो कमेंट करके बताएं। और अगर आपने अभी विजय एकेडमी चैनल पर नए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो विजय एकेडमी चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए बस आज के इस वीडियो में इतना ही था। विजय एकेडमी के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।